एक राशि 16 वर्ष में साधारण ब्याज से दोगुनी हो जाती है। तो जो एक राशि है उस एक राशि को हम जो है मूलधन मानेंगे, मूलधन होगी वो। और टाइम यहाँ पे 16 वर्ष दे रखा है और साधारण ब्याज दे रखा है। तो ये जो राशि है मूलधन वो 16 साल में क्या है, अपने की दोगुनी हो गई है। तो हमसे वार्षिक दर पूछी गई है। इंग्लिश में अ सम ऑफ मनी, तो सम ऑफ मनी जो है प्रिंसिपल का काम करती है, प्रिंसिपल होगी डबल will double itself, ये क्या है अपने को डबल कर देगी 16 इयर्स में। तो डबल करके अमाउंट बनेगी वो। सिंपल इंटरेस्ट पे हमने ईयरली रेट बताना है यहाँ पे। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको। तो यहाँ पे जैसे प्रिंसिपल जो है या मूलधन जो है उसको हम क्या है एक्स अज्यूम कर लेते हैं कि वो एक्स है। अब क्या है 16 वर्ष में वो अपने से डबल हो जाती है, अपनी दो गुनी हो जाती है। तो जो अमाउंट होगी वो कितनी होगी, ये प्रिंसिपल का डबल, तो एक्स का डबल कितना हो जाएगा, 2x हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट देख लेते हैं। सिंपल इंटरेस्ट कैसे निकालते हैं हम, अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस करके या मिश्र धन में से मूलधन को माइनस करके। तो अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, अमाउंट यहाँ पे 2x है, प्रिंसिपल x है, तो 2x में से x को हम माइनस करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, x आ जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने के लिए बोला गया है या ब्याज की दर निकालने के लिए बोला गया है। इसका फॉर्मूला होता है SI into 100 upon में P into T। तो SI हमने अभी अभी निकाला है, ये x है, पुट करेंगे इसकी वैल्यू इंटू 100 ऐसे ही रहेगा, अपॉन में प्रिंसिपल भी हमारे पास x दिया हुआ है और जो टाइम है वो टाइम है 16 इयर्स या 16 वर्ष। तो यहाँ पे x से x cancel हो जाएगा, ये 100 और 16 भी जो है 4 से कटते हैं, तो 4 से काटेंगे इन दोनों को, तो 4 से ये 25 टाइम्स कटेगा और ये 4 टाइम्स। तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है हमारे पास वो आ गया है 25 अपॉन में 4%। इसको हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखेंगे तो 6 से ही 1/4% या होल नंबर 6 1 अपॉन में 4%। तो ऐसा जो ऑप्शन है हमारे पास वो ऑप्शन बी है, हम बी को टिक कर देंगे।